हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने YouTube channel Lekh study पर। दोस्तों आज हम कराएंगे हिंदी और हिंदी के एक नए टॉपिक वर्ण विचार के साथ आपके बीच में उपस्थित हुए हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगेगा। यूपी लेखपाल, यूपी कांस्टेबल की वैकेंसी के लिए काफ़ी हेल्पफुल अगर वीडियो लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में रिप्लाई ज़रूर भेजें कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। और आइए चलते हैं, ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे टॉपिक का नाम है वर्ण विचार, तो वर्ण विचार के बारे में हम समझते हैं कि इसमें सबसे पहले आपसे पूछ लिया जाता है कि भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई कौन सी होगी। तो भाषा की अगर सबसे छोटी मौखिक इकाई की बात करते हैं, भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई, तो मौखिक इकाई की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों इसको कहा जाता है ध्वनि। क्या कहा जाता है इसको? ध्वनि कहा जाता है। यदि भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई की बात करते हैं तो लिखित इकाई किसे कहा जाता है दोस्तों? तो वर्ण को कहा जाता है। किसको? वर्ण को कहा जाता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं, हम इसमें देखते हैं कि अगर हम बात करते हैं वर्ण की, तो वर्णमाला में वर्णों की संख्या कुल कितनी होती है? तो कुल की अगर बात करता है तो कितनी होती है? बावन होती है। कितनी? बावन होती है। यदि आपसे कहे कि मूल वर्ण कितने होते हैं तो मूल वर्णों की संख्या कितनी होती है? चवालीस होती है। कितनी होती है? चवालीस। मूल वर्ण कहे वर्णमाला में तो चवालीस और कुल कहे तो कितने? बावन ऑप्शन को आपको लगाना होगा। आगे चलते हैं, जैसे हम बात करते हैं कि इसमें आपसे पूछ लेता है कि वर्ण विच्छेद की बात कर लेता है। किसकी? वर्ण विच्छेद की बात कर लेता है। तो वर्ण विच्छेद की अगर हम बात करें तो वर्ण विच्छेद में जैसे हम शब्द लेते हैं राम, क्या लेते हैं? राम। तो राम शब्द का अगर हम वर्ण विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? देखेंगे यहाँ से कि रा हलंत होगा प्लस आ होगा और प्लस क्या हो जाएगा यहाँ से आपका मा हलंत होगा और प्लस आपका ए हलंत, ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो आपसे अगर पूछ लिया जाता है कि आप इसका वर्ण विच्छेद कीजिए तो कितना होगा? वर्ण विच्छेद ये हो गया। जैसे शब्द में देखेंगे एक दो तीन चार, तो चार क्या हो गए यहाँ पर आपके वर्ण विच्छेद हो गए। कितने हो गए? चार हो गए। या जैसे हम शब्द ले सकते हैं रामायण, क्या ले सकते हैं? रामायण ले सकते हैं। तो रामायण में अगर हम देखेंगे तो रा हलंत हो जाएगा, यहाँ से आ होगा, जमा आपका मा हलंत हो जाएगा, जमा आ हलंत आ हो जाएगा और जमा यहाँ से या आ हलंत हो जाएगा और यहाँ से प्लस ण हलंत और प्लस ए हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप देखेंगे इसमें। तो यदि आपसे पूछ लिया जाए कि इसके अंदर कुल कितने वर्ण विच्छेद हुए हैं तो आप देखेंगे यहाँ से कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कितने? आठ हो जाएंगे। कितने? आठ। तो इस तरीके से आप किसी भी शब्द का वर्ण विच्छेद कर सकते हैं और उसकी संख्या भी बता सकते हैं। जैसे हम एक शब्द लेते हैं, आपको यहाँ मिलेगा अक्षर। क्या मिलता है? अक्षर। आपसे पूछेगा कि अक्षर किसे कहा जाता है, तो अक्षर कह सकते हैं कि जिसका क्षरण नहीं किया जा सकता, जिसका क्षरण अर्थात विनाश नहीं किया जा सकता, नहीं हो सकता है।
ठीक है, तो जिसका विनाश नहीं हो सकता या जिनका क्षरण नहीं हो सकता उसको क्या कहते हैं? अक्षर कहते हैं। जैसे शब्द आपसे लिया गया यहाँ पर राम, और आपसे पूछता है कि राम के अंदर कितने अक्षर हैं, तो अक्षर की बात करते हैं तो जैसे रा प्लस क्या हो जाएगा? म, रा प्लस म जो हो जाएगा आपका, ये क्या हो जाएगा आपका अक्षर। अक्षरों की संख्या कितनी हो जाएगी यहाँ से? दो अक्षर हो जाएंगे, एक और एक कितने हो जाएंगे? दो अक्षर हो जाएंगे। जैसे आपसे बात कर लेते हैं यहाँ से रामायण की बात करते हैं, तो रामायण में अगर हम देखें तो इसमें अक्षर कितने हो जाएंगे, तो अक्षर की बात करेंगे यहाँ से रा प्लस मा प्लस क्या हो जाएगा यह, प्लस क्या हो जाएगा ड़। तो इस तरह से देखेंगे एक दो तीन चार, तो चार क्या हो जाएंगे यहाँ से आपके, मतलब अक्षर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? अक्षर। अक्षर कितने हो गए? चार, और वर्ण विच्छेद कितने हो गए? आठ हो गए इसमें। और इसमें अक्षर कितने हो गए आपके? दो, और इसमें अक्षर कितने, वर्ण विच्छेद कितने हो गए? चार हो गए। ये जैसे आप शब्द ले सकते हैं मोहन, क्या ले सकते हैं? मोहन। अगर मोहन में आपसे पूछा जाता है कि इसमें अक्षरों की संख्या कितनी है, अक्षरों की संख्या कितनी है, तो आप बता सकते हैं इसमें। और यहाँ से पूछा जाए आपसे कि वर्ण की संख्या कितनी है, वर्ण कितने हैं, तो आप सीधा बताएंगे यहाँ से कि यहाँ पर अगर देखें तो हम देखेंगे इसमें कि मो प्लस क्या हो जाएगा है और प्लस क्या हो जाएगा न, तो इसका मतलब तीन क्या हो जाएंगे आपके यहाँ से इसमें अक्षर हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? तीन अक्षर हो जाएंगे। यदि वर्ण की हम बात करते हैं तो वर्ण में आपको क्या करना होगा, मैं हलंत हो जाएगा, ओ हो जाएगा यहाँ से, और प्लस क्या हो जाएगा है हलंत हो जाएगा, प्लस ए हो जाएगा, और प्लस का न हलंत और प्लस क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। तो यदि आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः क्या हो जाएंगे आपके यहाँ से इसमें, इसमें हो जाएंगे वर्णों की संख्या। वर्णों की संख्या कितनी हो जाएगी? छः। अक्षरों की संख्या पूछेंगे तो तीन, वर्णों की संख्या पूछेंगे तो कितनी हो जाएगी? छः हो जाएगी। आगे चलते हैं वर्णमाले में, और वर्णमाला में हम समझें तो वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया है, अर्थात इसके दो भेद बनाए गए हैं। जैसे दो भागों की अगर हम बात करते हैं तो एक मिलता है यहाँ पर स्वर, और दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो क्या मिलता है? व्यंजन मिलता है। क्या मिलता है? व्यंजन। पहला स्वर, दूसरा क्या हो गया? व्यंजन हो गया। हम बात करते हैं कि स्वर किसे कहा जाता है, तो दोस्तों स्वर की अगर हम बात करें तो जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अवरोध के या बिना किसी वर्ण की सहायता से होता है उसे क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। और जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है उसको क्या कहते हैं? व्यंजन कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यंजन। या अर्थात हम इसको यह भी कह सकते हैं कि जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, कैसे रूप से होता है? स्वतंत्र रूप से, उनको स्वर कहा जाता है। और जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से नहीं होता है उसको क्या कहते हैं? व्यंजन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? व्यंजन कहते हैं। बात करते हैं कि वर्णमाला में हम स्वर और व्यंजन में हमने इसको बांटा, तो स्वर किसको कहा जाता है? तो स्वर कहा जाता है स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं। स्वर की भेद की बात करते हैं तो स्वरों के भेदों की बात कर लेते हैं। स्वरों के भेद, तो भेद कितने होते हैं? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसको अलग-अलग आधार पर इसको बांटा गया है। जैसे हम बात करते हैं कि काल के आधार पर स्वरों के भेद कितने होते हैं, जैसे जीवा के आधार पर स्वरों के भेद कितने होते हैं, मुख के आकृति के आधार पर भेद कितने होते हैं, ओष्ठ आकृति के आधार पर भेद कितने होते हैं। तो ऐसे आपसे पूछा गया है जैसे काल या मात्रा। तो हम बात कर लेते हैं पहले काल या मात्रा के आधार पर। तो इसके जो भेद होते हैं कितने होते हैं? तीन। काल या मात्रा के आधार पर कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। और कौन कौन से भेद होते हैं? पहले भेद की अगर हम बात करते हैं तो इसको बोलते हैं ह्रस्व स्वर। क्या बोलते हैं इसको? ह्रस्व स्वर बोलते हैं। यदि दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो दूसरे कहा जाता है दीर्घ स्वर। क्या कहते हैं इसको? दीर्घ स्वर कहा जाता है। यदि हम तीसरे की बात करते हैं तो इसको कहा जाता है प्लुत स्वर। क्या कहते हैं इसको? प्लुत स्वर कहा जाता है। ठीक है, आपसे पूछे मात्रा के आधार पर या काल के आधार पर कि कितने भेद हो जाएंगे आपके यहां से इसमें, तो यहां पर तीन देखेंगे तो तीन भेद आपके मिलेंगे। यदि हम बात करते हैं इसमें ह्रस्व स्वर, तो ह्रस्व स्वर का मतलब है कि जिनके उच्चारण में बहुत कम समय लगता है उसको क्या कहा जाता है? ह्रस्व स्वर कहा जाता है। ह्रस्व स्वर में हम कह सकते हैं कि एक मात्रिक, जैसे हम देखेंगे कि एक मात्रिक, तो एक मात्रिक यहाँ हो जाएगा, या इसको हम कह सकते हैं छोटा होता है, या हम इसको क्या कह सकते हैं आपका यहाँ पर हो सकता है लघु। क्या हो जाएगा? लघु हो जाएगा। ठीक है, यदि हम आगे देखेंगे इसमें तो इसकी देखते हैं बात, तो इसमें दीर्घ स्वर और दीर्घ स्वर की अगर हम बात करें तो दीर्घ स्वर किसे कहा जाता है? दीर्घ स्वर कहा जाता है द्विमात्रिक। किसको कहा जाता है? द्विमात्रिक, मतलब जिनको उच्चारण में क्या होता है कि जो आपका ह्रस्व स्वर से ज्यादा समय लगता है। कि स्वरों के भेद की बात करते हैं, स्वरों के भेद, तो स्वरों के भेद की अगर हम बात करते हैं तो अगर इसकी स्वरों के भेदों की बात करते हैं तो इसको अलग-अलग आधार पर बांटा गया है। जैसे हम बात करते हैं काल के आधार पर स्वरों के भेद, तो काल के आधार पर स्वरों के भेद की बात करते हैं तो तीन भेद होते हैं। जैसे आपसे कह सकता है कि जीवा के आधार पर स्वरों के भेद तो तीन भेद होते हैं। आपसे कहेगा मुख आकृति के आधार पर स्वरों के भेद तो चार भेद होते हैं। कितने? चार भेद होते हैं। ओष्ठ आकृति के आधार पर स्वरों के भेद तो कितने होते हैं? दो भेद होते हैं। तो हम आपको समझाते हैं पहले कि सबसे पहले हम समझ लेते हैं किसके काल आधार पर, मतलब काल के आधार पर या मात्रा के आधार पर स्वरों के भेद कितने होते हैं उसको हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों इसमें भेद कितने होते हैं? तीन भेद होते हैं। कौन कौन से भेद होते हैं पहले हम समझ लेते हैं कि इसमें आपको मिलता है ह्रस्व स्वर। क्या मिलता है? ह्रस्व स्वर मिल जाता है। ठीक है, दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो इसको कहा जाता है दीर्घ स्वर। क्या कहा जाता है इसको? दीर्घ स्वर कहते हैं। और तीसरे की अगर हम बात करते हैं तो इसको कहा जाता है प्लुत स्वर। क्या कहा जाता है इसको? प्लुत स्वर कहा जाता है। ह्रस्व स्वर की अगर हम बात करते हैं तो ह्रस्व स्वर किसको कहा जाता है, सबसे पहले हमें यह समझना बहुत जरूरी है। ह्रस्व स्वर की हम बात करते हैं कि जिनके उच्चारण में बहुत कम समय लगता है उनको ह्रस्व स्वर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ह्रस्व स्वर कहा जाता है। दीर्घ स्वर की अगर हम बात करें तो जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से ज्यादा समय लगता है उनको क्या कहा जाता है? दीर्घ स्वर कहा जाता है। बात करते हैं प्लुत स्वर की, तो मतलब दीर्घ स्वर से ज्यादा समय लगता है तो क्या कहा जाता है उसको? प्लुत स्वर कहा जाता है। अर्थात इसकी बात करें तो ये एक मात्रिक होते हैं, ये द्विमात्रिक होते हैं, ये त्रिमात्रिक होते हैं। तो हम इसमें कर सकते हैं, जैसे हम लिख सकते हैं कि एक मात्रिक होते हैं ये, या इसको हम क्या कह सकते हैं छोटा, या हम कह सकते हैं इसको लघु, ठीक है। इनकी संख्या की अगर हम बात करें तो संख्या कितनी होती है इनकी? चार होती है। कितनी होती है? चार। कौन कौन से होते हैं? ए, ई, उ, री, ये चार इनकी संख्या होती है और इनको ही कहा जाता है मूल स्वर। क्या कहा जाता है? मूल स्वर। आपसे पूछा जाए कि मूल स्वरों की संख्या कितनी, तो चार मूल स्वर होते हैं। कौन कौन से मूल स्वर होते हैं? चार। आप देखेंगे ई, ए, ई, उ, री, ये चार जो होते हैं इनको मूल स्वर कहा जाता है। दीर्घ स्वर की अगर हम बात करें तो दीर्घ स्वर की हम पहले ही बता चुके हैं आपको कि दीर्घ स्वर किसे कहा जाता है, जो द्विमात्रिक होता है या जिनको ह्रस्व से ज्यादा समय लगता है, ठीक है। तो द्विमात्रिक की अगर हम बात कर लेते हैं कि द्विमात्रिक स्वर, या इनको कहा जा सकता है बड़ा, या इनको क्या कहा जा सकता है गुरु। क्या कहा जा सकता है इनको? गुरु कहा जा सकता है। इनकी संख्या कितनी होती है, आपसे संख्या पूछी जा सकती है। तो दोस्तों इसकी संख्या कितनी होती है? सात होती है। कितनी? सात संख्या होती है। कौन कौन से होते हैं, जैसे हम बात कर लेते हैं आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। इन जो की संख्या होती है कितनी होती है? सात होती है। अब सात में हमने आपके बीच में यहाँ लिखा है, देखो आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सातों जो होते हैं इनको क्या कहा जाता है? दीर्घ स्वर कहा जाता है। इनको भी दो भागों में बांटा गया है। जैसे हम बात कर लेते हैं पहले कि दीर्घ संधि स्वर क्या कहा जाता है, दीर्घ संधि स्वर पूछ लिया जाता है आपसे, तो दीर्घ संधि स्वर में कौन से आ जाएंगे, तो इसमें तीन होते हैं। कितने? तीन। दीर्घ संधि स्वरों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। कौन कौन से होते हैं, जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा आ, ई, उ, तो ये तीनों को क्या कहा जाता है? दीर्घ संधि स्वर कहा जाता है। दूसरों को बांटा गया संयुक्त स्वर, क्या कहा गया? संयुक्त स्वर कहा गया। और संयुक्त स्वर की अगर हम बात करते हैं तो संयुक्त स्वरों की संख्या कितनी होती है, तो यहां ध्यान रखना कि इनकी संख्या कितनी होती है दोस्तों, चार होती है। बात करते हैं कि इनको संयुक्त स्वर क्यों कहा गया। संयुक्त स्वर इसलिए कहा गया कि दो भिन्न या दो भिन्न भिन्न स्वरों के मिलने से जो स्वर बनता है उसको संयुक्त स्वर कहा जा सकता है। जैसे हम बात कर लेते हैं कि जैसे इसमें आपके होंगे ए, आई, ठीक है, तो ए की अगर हम बात करें तो इसको मिल सकता है ए, ए आ और ए और आ, इन दोनों के मेल से बन सकता है क्या? आ, क्योंकि आप इसको जानते हैं कि आपको यहाँ से ए प्लस से देखेंगे ए और ई के अगर मेल से हम देखेंगे तो यहाँ पर गुण संधि में आपने देखा होगा ए और ई बनता है यहाँ से, तो इसके मेल से क्या बन जाएगा? ए बनेगा। ऐसे ही हम यदि हम बात करते हैं इसकी तो ए और आ के बाद में हम देखें तो यदि आपको मिल जाता है ए और ए तो क्या बन जाएगा? आई बन जाएगा। क्या बनेगा? आई। तो आपने यहाँ देखा कि एक और दो दोनों क्या है? भिन्न स्वर हैं, तो दो भिन्न स्वरों के मेल से बने वर्ण को क्या कहते हैं? संयुक्त स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? संयुक्त स्वर कहते हैं। इसी तरीके से आप इसी में देख सकते हैं कि हम बात कर लेते हैं, इसमें आपके दो बन जाते हैं, जैसे ओ और औ, ओ और औ, क्योंकि आपके एक दो तीन चार, तो क्योंकि यहाँ से चारों बचे जाते हैं, उन चारों को कहा जाता है दीर्घ मतलब संयुक्त स्वर। क्या कहा जाता है? संयुक्त स्वर कहा जाता है। इसकी अगर हम बात करें तो ए और आ के बाद में यह कहीं भी उ या उ आता है तो क्या बन जाता है? ओ बन जाता है। और जैसे आप देखेंगे कि ए और आ के बाद में क्या आ जाए, ओ और औ आता है तो क्या बन जाता है? वो औ बन जाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि चार स्वर आपके दो यहाँ पर ये वाले हो गए और दो स्वर आपके ये वाले हो गए। तो इन दोनों को, इन चारों को क्या कहा जाता है? संयुक्त स्वर कहा जाता है, ठीक है। और ये आपके तीन कितने हो गए? दीर्घ संधि स्वर हो जाते हैं। और चार आपके कैसे स्वर हो जाते हैं? मूल स्वर हो जाते हैं। जीवा के आधार पर, किसके आधार पर? जीवा के आधार पर स्वरों के भेद। किसके? स्वरों के, स्वरों के भेद। तो अगर हम बात करते हैं कि जीवा के आधार पर स्वरों के भेद, तो इनके भेद कितने होते हैं दोस्तों? तीन होते हैं। कितने? तीन भेद होते हैं। हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि पहला भेद कौन सा होता है, तो इसको हम बोलते हैं अग्र स्वर। क्या कहते हैं इसको? अग्र स्वर। दूसरा भेद मिलता है मध्य स्वर। कौन सा? मध्य स्वर। और तीसरा होता है इसमें पश्च स्वर, पश्च स्वर। तो अगर दोस्तों हम अग्र स्वर की बात करते हैं, मध्य स्वर की बात करते हैं, पश्च स्वर की बात करते हैं, यहां पर पहले लिखा हुआ जीभा के आधार पर। किसके? जीभा के आधार पर। तो जीभा का आधार का मतलब है कि उच्चारण करते समय जीभ के किस हिस्से से ध्वनि निकल रही है, तो उसको कहा जाता है आपका जीभा के आधार पर स्वरों की संख्या। तो हम इसमें अगर देखें तो इसकी संख्या कितनी है? चार है। कितनी संख्या? अग्र स्वर कितने होते हैं जीभा के आधार पर? तो चार होते हैं। जैसे आपका मिल सकता है ई और ई, ए और आई, ये चार स्वर जो होते हैं इनको कहा जाता है जीवा के आधार पर अग्र स्वर। क्या कहा जाता है? अग्र स्वर कहा जाता है। मध्य स्वर में केवल आपका एक आता है जिसको बोलते हैं ए, ठीक है। यदि हम बात करते हैं पश्च स्वर, तो पश्च स्वर का मतलब यहाँ पर आप देखेंगे कि जीवा के पिछले हिस्से से बोले जाने वाले स्वरों को पश्च स्वर कहा जाता है। इनकी बात हम करें तो इनकी संख्या कितनी होती है? पांच होती है। कितनी होती है? पांच। कौन कौन से आ जाते हैं इसमें? जैसे आपका मिल जाता है आ, आ के बाद में अगर हम देखें तो यहां से आपका जैसे मिल सकता है कि उ, उ, ओ और औ, ठीक है। ये पांच जो होते हैं इनको कहा जाता है पश्च स्वर कहा जाता है, ठीक है। तो यहां तक मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो समझ में आ रहा होगा। यदि समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करना और दबा के एक बार शेयर कर दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में रिप्लाई जरूर भेजें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। तो आगे चलते हैं दोस्तों और आगे समझते हैं। आगे हम दूसरा पॉइंट अगर हम देखें तो यहाँ मिल सकता है, इसे बोलते हैं मुख की आकृति के आधार पर। मुख आकृति के आधार पर आधार पर स्वरों के भेद, स्वरों के भेद। दोस्तों यदि आपसे पूछ ले कि मुख आकृति के आधार पर स्वरों के भेद कितने होते हैं तो आप कितने लगाएंगे इसको? चार लगाएंगे। जीभा के आधार पर पूछे तो कितने? तीन। मात्रा के आधार पर या आपसे पूछ ले काल के आधार पर तो कितने लगाएंगे? तीन लगाएंगे। ठीक है, तो समझ लेते हैं मुख आकृति के आधार पर स्वरों के भेद कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पर, तो दोस्तों यहाँ ये समझना होगा आपको जरूरी है कि पहला होता है आपका पॉइंट, अगर इसमें बात कर लेते हैं संवृत, संवृत स्वर, कौन से? संवृत स्वर। दूसरा की अगर हम बात कर लेते हैं तो दूसरा मिल जाता है अर्ध संवृत, कौन सा? अर्ध संवृत। अगर हम तीसरे की अगर बात कर लेते हैं, तीसरा आपका मिल जाएगा यहां से विव्रत, कौन सा? विव्रत स्वर, विव्रत स्वर। और चौथा आपको मिल जाएगा दोस्तों यहां से, चौथे की बात करते हैं तो ये हो जाएगा अर्ध विव्रत स्वर, अर्ध विव्रत स्वर जो होंगे उनको कहा जाएगा। ठीक है, तो अब समझ लेते हैं कि संवृत स्वर क्या होता है, अर्ध संवृत क्या होता है, विव्रत क्या होता है और अर्ध विव्रत क्या होता है। पहले हम इसको थोड़ा समझ लेते हैं, उसके बाद हम आगे लिखेंगे। तो दोस्तों हम देख लेते हैं कि हमने अगर आकृति बनाते हैं, देखो यहाँ से मुख की आकृति अगर हम बनाते हैं तो मुख की आकृति में जैसे देखेंगे कि यहाँ पर यदि मुख क्या है, खुला हुआ है, क्या कह सकते हैं इसको? खुला हुआ मुख, खुला हुआ मुख, तो इसको कहा जाएगा अगर मुख खुला हुआ है और तब हम क्या कर रहे हैं, उच्चारण कर रहे हैं, तो इसको बोलते हैं विव्रत, विव्रत स्वर। क्या कहा जाएगा? विव्रत स्वर। और यदि आप जानते हैं कि यदि मुख आपका कैसा है, बंद है, मुख कैसा है, बंद, बंद मुख के साथ अगर बोला जा रहा है तो इसको बोल सकते हैं बंद मुख, तो इसको बोलेंगे संवृत स्वर। क्या बोलेंगे दोस्तों इसको? संवृत स्वर बोलेंगे। और यदि आप देखेंगे इसमें स्थिति मिल जाती है, कंडीशन आपको इस तरह से कुछ मिल जाती है कि मुख आधा खुला हो और आधा क्या हो, बंद हो, और तब उच्चारण ध्वनि कहा जाता है, तो उसको कह सकते हैं आधा खुला मुख। आधा खुला मुख को बोलते हैं अर्ध, अर्ध विव्रत स्वर, अर्ध विव्रत स्वर कहा जाता है। और आधे बंद मुख को कहा जाता है, मतलब आधा मुख बंद करके अगर हम किसी भी वर्ण का उच्चारण करते हैं तो उसको बोला जाता है आधा बंद मुख, बंद मुख को कहा जाएगा अर्ध अर्ध संवृत क्या कहा जाएगा उसको? अर्ध संवृत कहा जाएगा। ठीक है, तो यहां पर हमने चारों भेद कर दिए। देखो खुला हुआ मुख होगा तब बोलेंगे तो क्या होगा? विवृत होगा। बंद मुख से बोलेंगे तो क्या होगा? संवृत होगा। आधा मुख खुला हुआ होगा तब क्या होगा? अर्धविवृत होगा। और आधा बंद मुख होगा तो क्या कहा जाएगा? अर्ध संवृत कहा जाएगा। ठीक है, तो ये चार भेद होते हैं मुख आकृति के आधार पर। और देखते हैं यहाँ पर कि संवृत स्वर, संवृत स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों चार होती है। कितनी होती है? चार। कौन कौन से इसमें होते हैं तो हम बात कर लेते हैं। जैसे आपको मिलता है ई, ई, उ, उ, और यहां से बात कर लेते हैं कि अर्ध संवृत में, तो अर्ध संवृत कितने होते हैं? दो होते हैं, या हम बोलते हैं जैसे ए और ओ। ए और ओ जो ओ जो होते हैं इनको कहा जाता है अर्ध संवृत, क्योंकि ये अगर हम उच्चारण करेंगे इनका तो अर्धमुख मतलब आधा मुख क्या होगा? बंद होगा। कहने का मतलब है कि जीवा तालु पर जाकर टकराएगी और जब तो इसकी ध्वनि निकलेगी। जैसे हम बात करते हैं कि विवृत स्वर, विवृत स्वर में केवल एक आता है और एक कौन सा है तो उसको बोलते हैं आ। क्या बोलते हैं इसको? आ बोलते हैं। यदि हम देखें यहां से कि अर्ध विवृत स्वर, तो अर्ध विवृत में आते हैं कितने? तीन आते हैं। कितने? तीन। कौन कौन से? जैसे हम बात कर लेते हैं कि ए, ऐ और औ, ये तीनों स्वर जो होते हैं इनको कहा जाता है अर्ध विवृत स्वर। क्या कहा जाता है? अर्ध विवृत स्वर कहा जाता है। तो यहाँ देखेंगे चार दो छह एक सात और तीन दस हो गए। इसमें री को नहीं लिया जाता है। री की अगर बात करें तो डॉक्टर भोलानाथ तिवारी द्वारा इसको आ, मतलब उच्चारण के आधार पर नहीं लिया जाता है। ठीक है, तो इसको काउंट नहीं किया जाता है, इसलिए दस स्वर ही रह जाते हैं। आपसे कभी कभी पूछ लेगा कि उच्चारण के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी होती है, तो केवल दस होती है। और मात्रा के आधार पर भी अब बात करें तो कितने होते हैं? केवल दस ही होते हैं। ठीक है, किसके द्वारा? डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के द्वारा। आगे चलते हैं दोस्तों, इसका शॉर्ट स्क्रीन एक बार कर लीजिए आप लोग। ओष्ठ आकृति के आधार पर, ओष्ठ आकृति के आधार पर के आधार पर स्वरों की संख्या, स्वरों की संख्या, तो स्वरों की संख्या की अगर हम बात करते हैं तो ओष्ठ आकृति के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। कितने? दो प्रकार के होते हैं। अब इनको समझना है कि कौन कौन से होते हैं। तो दोस्तों अगर हम पहली बात करते हैं तो एक तो होता है कि वृत्त मुख या वृत्तमुखी, और दूसरे जो होते हैं वो अवृतमुखी होते हैं। क्या होते हैं? अवृतमुखी होते हैं। कह सकते हैं हम इनको कि वृत्त वृत्ताकार भी कह सकते हैं इनको और अवृत्ताकार भी कह सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि जब हम कभी स्वरों का उच्चारण करते हैं तो होस्ट होठ जो है वो वृत्त की आकृति में खोलते हैं तो उनको कहा जाता है वृत्तमुखी। क्या कहा जाता है? वृत्तमुखी। और जब कभी स्वरों का उच्चारण करते समय जो हमारे होठ हैं वो वृत्त की आकृति में नहीं खुलते तो उनको क्या कहा जाता है? अवृतमुखी कहा जाता है। ठीक है, तो यहां पर अगर देखते हैं हम तो इसमें मिल जाएगा आपका जैसे उ, उ, ओ, औ, ये जो आपके हैं ये चार स्वर, और इसमें एक और पूछ लिया जाता है कभी कभी तो इसको आघात स्वर कहते हैं। क्या? आघात स्वर। तो ये भी इसका अंतर्गत आ जाता है। तो वृत्तमुखी में ये स्वर आते हैं। और यदि हम बात कर लेते हैं इसमें ए, आ, ई, ई, या जैसे हम बात कर सकते हैं यहां पर ए, ऐ, ठीक है। तो ये जो बाकी स्वर हैं आपके, ये कैसे आते हैं? अव्रतमुखी में आते हैं। तो अव्रतमुखी में ये स्वर होंगे और व्रतमुखी में ये स्वर होंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि ये बात आपको यहाँ तक समझ में आ रही होगी। आइए आगे चलते हैं, इसको समझ लेते हैं इसमें कि जैसे हम बात करते हैं कि ए, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ और औ। यदि हम इसकी बात कर लेते हैं तो इनमें मात्राएं की हम देखते हैं तो इसकी कोई मात्रा नहीं होती है, ठीक है, इसकी मात्रा नहीं होती है। यदि हम बात करते हैं आ, तो आ की मात्रा जो होती है वो इस तरह से होती है। ई की बात करें तो ई की जो मात्रा होती है वो इधर से होती है। इस वाली ई की जो मात्रा होती है वो इधर से होती है, ठीक है। ऊ की मात्रा की बात करें तो ये इधर को होती है और इस ऊ की मात्रा की बात करें तो ये इधर को होती है। री की मात्रा की बात करें तो ये इस तरह से होती है और ए की मात्रा की बात करें तो ये इस तरह से होती है। आई की मात्रा की बात करें तो ये दो मात्राएं होती हैं इस तरह से, और ओ की मात्रा की बात करें तो ये इस तरह से एक मात्रा होती है। और बात करें औ की तो औ की इस तरह से दो मात्राएं होती हैं। तो मात्रा के आधार पर स्वर की बात करें तो कितने रह जाएंगे यहाँ पर आपके, केवल ही आपके जो रहेंगे वो दस रह जाएंगे, ठीक है, क्योंकि इस जो ए है इसकी कोई मात्रा नहीं होती है। तो आइए चलते हैं और आगे नेक्स्ट टॉपिक को समझते हैं। आप इसका शॉर्ट स्क्रीन कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें सबसे पहले यहाँ पर समझना उच्चारण की बात हम करते हैं। तो उच्चारण के लिए देखो थोड़ा सा मैं समझा देता हूं आपको। यहाँ पर अगर उच्चारण की हम बात करते हैं तो उच्चारण के स्थान पर ये गला है, इसको बोलते हैं कंठ। क्या बोलते हैं इसको? कंठ बोलते हैं। तो पिछला भाग जो होता है ऊपरी, वो क्या कहा जाता है इसको? तालु कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? तालु। मतलब मुख का ऊपरी हिस्से का जो पिछला भाग होगा उसको बोलते हैं तालु। और यदि हम बात करें मुख के ऊपरी हिस्से का अगला भाग होता है तो उसको क्या बोलते हैं? उसको कहा जाता है दोस्तों मूर्धा। क्या कहा जाता है उसको? मूर्धा कहा जाता है, ठीक है। यदि हम बात करते हैं कि दांत, दंत है, ठीक है, जो मूर्धा से अगला हिस्सा होता है अर्थात दांत होते हैं उनको बोलते हैं दंत है, ठीक है। और सबसे अगला जो हिस्सा होता है उसे क्या बोलते हैं? ओष्ठ। क्या बोलते हैं उसको? ओष्ठ बोलते हैं। तो हमें सबसे पहले हमें हम इसको समझा रहे हैं, इससे पहले आपको ये समझना होगा कि हम ये देखेंगे कि जो ग्यारह स्वर हैं, ग्यारह स्वरों का उच्चारण स्थान कहाँ से कहाँ से वो उच्चरित होते हैं और यह कौन सी ध्वनि है, तो इस चीज़ को हमें समझना होगा। जैसे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर ए और आ की बात कर लेते हैं। ए और आ की बात करें तो इनका जो उच्चारण स्थान है वो क्या है? कंठ है। मतलब गले से क्या होते हैं, ये उच्चरित होते हैं। जैसे हम बोलेंगे ए आ, ए आ। तो ये उच्चारण स्थान कहां से है इसका? कंठ से है। तो ध्वनि कौन सी हो जाएगी? कंठ्य ध्वनि। कौन सी ध्वनि हो जाएगी? कंठ्य ध्वनि हो जाएगी। आप समझ पा रहे होंगे इस बात को, क्योंकि उच्चारण स्थान कहां से? कंठ से, और ध्वनि कौन सी होगी? कंठ्य ध्वनि हो गई है। ठीक है, इस तरीके से हम बात कर लेते हैं ई और ई की बात करते हैं तो ये कहां से उच्चारित होते हैं? तो दोस्तों ये उच्चारित होते हैं तालु से। कहां से? तालु से। तो अर्थात ये ध्वनि कौन सी हो जाएगी? तालव्य ध्वनि हो जाएगी। कौन सी? तालव्य ध्वनि। आपसे पूछ लेगा कि तालव्य ध्वनि निम्न में से किसकी है, या ताल, तालु उच्चारित करने वाले स्वर कौन से हैं? आपसे ऐसे कहेगा, एक विकल्प सही होगा, बाकी आपके तीन गलत दे देगा। ये ऐसे आपसे पूछ सकता है कि री, री का उच्चारण स्थान कहाँ से है, तो ये इसको कहा जाता है मूर्धा। री जो है वो मूर्धा स्थान से उच्चारित होती है, अर्थात ये ध्वनि कौन सी है? री की ध्वनि कौन सी है? मूर्धन्य ध्वनि। ठीक है, तो मूर्धन्य ध्वनि हो जाएगी। यदि हम बात करते हैं उ और उ की बात करते हैं तो दोस्तों इसकी जो ध्वनि है इसको बोलते हैं ओष्ठ। कहाँ से उच्चारित होते हैं ये? ओष्ठ से। इसलिए इस ध्वनि को क्या कहा जाता है? ओष्ठ्य ध्वनि कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? ओष्ठ्य, ओष्ठ्य ध्वनि, ध्वनि इसको कहा जाता है। ठीक है, यदि आगे हम बात करते हैं यहाँ से, जैसे ए और आई की बात कर लेते हैं, तो ए और जो आई है, आप जानते हैं कि ये जो ध्वनि है, इन ध्वनियों का कहाँ से उच्चारण होता है। तो दोस्तों इसका जो उच्चारण होता है, तो देखो सबसे पहले मैं आपको समझाऊं कि इस अगर ए को हम तोड़ें तो यह हो जाएगा ए प्लस ई। मैं इसको पहले ही बता चुका हूं, क्योंकि ये क्या है? संयुक्त स्वर है। क्या है? संयुक्त स्वर है। तो आप जानते हैं कि इसका स्थान कहाँ से है? इसका दोस्तों स्थान कहाँ से है? देखो कंठ से। कहाँ से? कंठ। और इसका ध्वनि उच्चारण कहाँ से है? तालु से। कहाँ से? तालु। तो दोस्तों इसको तालु कहेंगे। तो अब दोनों को अगर जब एक साथ मिलाएंगे तो इनका स्थान कहाँ से हो जाएगा? कंठ तालु। क्या हो जाएगा? कंठ तालु। अर्थात ध्वनि कौन सी हो जाएगी? कंठ तालव्य। कौन सी ध्वनि हो जाएगी? कंठ तालव्य इसकी ध्वनि हो जाएगी। आगे अगर हम बात करते हैं, जैसे आपको मिलता ओ और औ की बात हम करें तो ओ और औ की हम देखें तो इनका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है। तो दोस्तों मैंने इसमें भी आपको बताया था कि जैसे ए और प्लस क्या मिल जाता, उ मिल जाता। ए प्लस उ मिलेगा तो आप जानेंगे क्या बनेगा, ओ बनेगा। क्या बनेगा? ओ बनेगा। तो आप इसमें देखेंगे कि इसकी जो ध्वनि है ये कहाँ से उच्चारित हो रही है? कंठ से। कहाँ से? कंठ से हो रही है। और बात करते हैं कि उ की, तो उ की स्थान कहाँ से देखेंगे? यहाँ से ओष्ठ से। कहाँ से? ओष्ठ से। यदि आप इन दोनों को मिलाएंगे तो दोस्तों क्या बन जाएगा, यहां से इसको देखेंगे तो ये हो जाएगा कंठ ओष्ठ्य ध्वनि। कौन सी हो जाएगी? कंठ ओष्ठ्य ध्वनि यहां से हो जाएगी, कंठ ओष्ठ्य ध्वनि या कंठ ओष्ठम भी इसको कह सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि यह बात अब तक यहां तक समझ में आ रही होगी। आपसे पूछेगा ए और आ की ध्वनि उच्चारण स्थान कहां से, तो कंठ है, और ई और ई तालव्य ध्वनि, री मूर्धा ध्वनि, उ और उ कैसी ओष्ठ्य ध्वनि, ए और आई ध्वनि कैसी है आपकी कंठ तालव्य ध्वनि है, ओ और औ ध्वनि कैसी है कंठ ओष्ठ्य ध्वनि है। और यदि हम बात कर लेते हैं कि इसमें आगे समझ लेते हैं कि इसमें मिल जाता आपको सहघोष, सहघोष और अल्पप्राण। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि सहघोष और अल्पप्राण की अगर हम बात करें अल्प प्राण की बात करते हैं तो दोस्तों सहघोष और अल्पप्राण, अल्पप्राण का मतलब है कि जब किन्हीं का किसी स्वरों का उच्चारण करते समय प्राण वायु कम खर्च होती है तो उनको क्या कहा जाता है? अल्पप्राण कहा जाता है। ठीक है, तो अल्पप्राण की संख्या कितनी होती है तो हम बात कर लेते हैं अल्पप्राण स्वरों में केवल, तो सभी के सभी जो आपके ग्यारह स्वर होंगे, ग्यारह स्वर क्या होते हैं आपके? अल्पप्राण होते हैं। क्या होते हैं? अल्पप्राण होते हैं। और ग्यारह के ग्यारह आपके जो स्वर हैं उनको क्या कहा जाता है? सहघोष भी कहा जाता है। तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो स्वर हैं वो कैसे हैं? सहघोष हैं और कैसे हैं? अल्पप्राण हैं। ध्वनि के उच्चारण स्थान आपको मैंने बता दिए हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको काफी बेहतर समझ में आया होगा। यदि समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स बॉक्स में रिप्लाई जरूर भेजें कि आपको वीडियो कैसा लगा है। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।